Hello and welcome back to Earthnpure once again. पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मैं उन न्यूट्रिएंट्स के बारे में या फूड के बारे में बताऊंगी जिसको लेने से हाइपोथायरॉयडिज्म की परेशानी में बहुत फ़ायदा होगा। तो आज मैं उसी को लेकर आई हूँ, लेकिन वीडियो पे जाने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें। काम पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो बिना देरी के चलते हैं वीडियो पर। आज हम बात करेंगे वो पांच न्यूट्रिएंट्स कौन से हैं जिनको लेने से हाइपोथायरॉयडिज्म में बेनिफिट मिलता है। तो मैं जो भी न्यूट्रिएंट्स बता रही हूँ ये किसी पर्टिकुलर ऑर्डर में नहीं है, बट ये पांचों आपके हाइपोथायरॉयडिज्म के प्रोफाइल को बेटर करने में, इसके हेल्थ को इम्प्रूव करने में बहुत हेल्प करता है। सबसे पहला है उसमें आयोडीन। मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि आयोडीन बहुत इंपॉर्टेंट होता है थायराइड हार्मोन के प्रोडक्शन के लिए, लेकिन अगर आपके खाने में आयोडीन की कमी हो तो भी थायराइड में प्रॉब्लम हो सकता है। थायराइड ग्लैंड आपका हार्मोन ढंग से सिक्रीट नहीं कर पाएगा, बना नहीं पाएगा, और अगर एक्सेस में भी आप आयोडीन इंटेक लेते हैं तो भी ये नुकसान पहुंचाता है। तो आपको ध्यान रखना है कि किसी भी चीज़ को एक्सेसिव में नहीं लेना है। खाने में ध्यान रखेंगे कि आयोडाइज सॉल्ट यूज़ करें, हर तरह के फल, सब्ज़ी, अनाज का इस्तेमाल करें। सी वीड को माना जाता है कि उसमें आयोडीन के कंटेंट ज़्यादा होते हैं, तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट न्यूट्रिएंट है सिलेनियम। सिलेनियम इंपॉर्टेंट होता है थायराइड हार्मोन का जो इनएक्टिव फॉर्म है, जो टी फोर होता है उसको टी थ्री में कन्वर्ट करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। साथ ही सेलेनियम एक एंटीऑक्सीडेंट है जो कि फ्री रेडिकल को फाइट करता है, तो आपके ग्लैंड को नुकसान पहुंचाने से बचाता है। सेलेनियम पाया जाता है ब्राज़ील नट में, नॉन वेजिटेरियन फूड और मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स में। तो आप इसको अपने डाइट में अगर रेगुलर बेसिस पर इंक्लूड करते हैं तो आपको सेलेनियम की डेफिशिएंसी नहीं होगी। हमारा जो अगला न्यूट्रिएंट है वो है जिंक। जिंक एंजाइम प्रोडक्शन में हेल्प करता है, साथ ही वो हार्मोन के भी प्रोडक्शन में हेल्प करता है। जिंक पाया जाता है नट्स में, सी फूड स्पेशली ऑयस्टर में। तो अगर आप नट्स लेते हैं और उसको अगर भिगो के, रात भर भिगो के अगर आलमंड्स वगैरह आप यूज़ करते हैं तो आपको जिंक की कमी नहीं होगी और ये आपके थायराइड की जो प्रोफाइल है, जो आपका हेल्थ है, उसको इम्प्रूव करने में हेल्प करेगा। हमारा नेक्स्ट जो न्यूट्रिएंट है जो कि थायराइड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है वो है ओमेगा थ्री। ओमेगा थ्री को हम डायरेक्टली एसोसिएट नहीं करते हैं कि थायराइड के हार्मोन प्रोडक्शन में हेल्प करता है, बट हाँ ये इन्फ्लेमेशन को फाइट करने में बहुत हेल्प करता है। प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया था कई बार हाइपोथायरॉयडिज्म की प्रॉब्लम इन्फ्लेमेशन की वजह से भी होती है। तो अगर आप ओमेगा थ्री का आपका कंटेंट खाने में अच्छे से है तो वो इन्फ्लेमेशन को कम करेगा, इनडायरेक्टली वो आपके थायराइड की जो हेल्थ है उसको इम्प्रूव करता है।
ओमेगा थ्री पाया जाता है चिया सीड्स में, ऑयल सीड्स में, मस्टर्ड ऑयल में, साथ ही फैटी फिश में। तो आप अगर इसको अपने डाइट में इंक्लूड करते हैं तो ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। हमारा नेक्स्ट न्यूट्रिएंट है प्रोटीन। प्रोटीन इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि वो हार्मोन का मेन बेस होता है प्रोडक्शन के लिए। तो अगर हमारा खाना डेफिशिएंट है, जो कि नॉर्मली इन जनरल देखा जाए तो इंडियन डाइट होता है, तो अगर आप प्रोटीन ढंग से नहीं ले रहे हैं तो आपके हार्मोन प्रोडक्शन में प्रॉब्लम हो सकता है। साथ ही आपके स्ट्रक्चरल बैलेंस में जो बॉडी बिल्डअप है उसमें भी दिक्कत हो सकता है, वीकनेस आ सकती है, आपकी इम्यूनिटी वीक हो सकती है। तो अगर कोई भी इन्फेक्शन है तो वो थायराइड को भी इन्फेक्ट कर सकता है। तो आपको ध्यान रखना है कि आपके खाने में प्रोटीन बहुत अच्छे से जाए और वो भी गुड बायोलॉजिकल वैल्यू का। तो जब गुड बायोलॉजिकल वैल्यू का प्रोटीन होता है अंडा। अंडा के अलावा आप नॉन वेजिटेरियन सोर्स भी ले सकते हैं, जैसे चिकन हो गया, फ़िश हो गया। इसके अलावा अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप दाल ज़रूर खाने में लें, दाल, दूध, दही, पनीर। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपको सीरियल और पल्स कॉम्बिनेशन में लेना है, तभी आपका प्रोटीन कंप्लीट होगा। तो आप अनाज और दाल एक साथ कंज्यूम करेंगे तो आपका प्रोटीन बैलेंस सही रहेगा और इससे ओवरऑल आपके हाइपोथायरॉयडिज्म के प्रॉब्लम में बहुत भी बेनिफिट मिलेगा। तो ओवरऑल ये पांच न्यूट्रिएंट हैं जो आपको हेल्प करेंगे आपके हाइपोथायरॉयडिज्म की प्रॉब्लम को कम करने में और आपको इस प्रॉब्लम से जैसे स्वेलिंग हो गया या वाटर रिटेंशन हो गया, इसको भी रिड्यूस करने में हेल्प करेंगे। आशा करती हूँ जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ शेयर की वो आपके काम आएगा। अगली वीडियो पे मैं फिर मिलूंगी कोई नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।